हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल AARTI CLASSES में। साथियों, आज हम देखेंगे Rafel के बारे में, जो कि हमारे भारत में अब पधारने ज-, आ, मतलब अब पधार रहे हैं, जो कि अभी से तीन घंटे में, आ, दो घंटे में हमारे भारत में ये चले आएंगे, ठीक है। और ये फ्रांस से आ रहे हैं, तो जानिए Rafel, आ, हम Rafel के बारे में, उसके खासियत के बारे में, उसके बनावट के बारे में सब चीज़ देखेंगे इसमें, जो कि आपके एग्जाम में करंट अफेयर्स के रूप में ये पूछ सकता है कि यार Rafel में क्या क्या तकनीकी यूज हुई है, ठीक है। तो उसके बारे में सारी जन-, हम डिटेल जानेंगे, बने रहिए हमारे साथ। और चैनल को Subscribe नहीं किए जरूर Subscribe कीजिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आज का सेशन कैसा लगा ये, ठीक है। तो चलिए सारे साथियों शुरू करते हैं। ये रहा Rafel viman और ये आ रहा है हमारे फ्रांस से, जो कि अब भारत के पास है। दुनिया का सबसे ताकतवर विमान है ये, दुनिया का सबसे ताकतवर विमान, फोर पॉइंट फिफ्थ जनरेशन का ताकतवर विमान। हालांकि फिफ्थ जनरेशन का भी, अ, विमान, अ, दुनिया में विकसित हो चुकी हैं, जो कि अमेरिका के पास, अ, रसिया के पास, चाइना के पास, फ्रांस के पास मौजूद है, ठीक है। तो इससे मतलब ताकतवर वो हैं, लेकिन अभी तक ये दुनिया में सबसे, सबसे ताकतवर इसको माना जा रहा है, ठीक है, क्योंकि इसका रडार प्रणाली ऐसा है कि इसकी रडार प्रणाली कोई अभेद्य है, ये इस, इसकी रडार को कोई भेद नहीं सकता, कोई पकड़ नहीं सकता। तो जान-, आइए जानते हैं इसके बारे में क्या क्या फैक्ट है। दुनिया के सबसे ताकतवर विमानों में से एक माना जा रहा है, जो अब भारत के पास है। इसका डील फ्रांस के साथ 2014 में फाइनल हुआ था। हालांकि 2014 में फाइनल हुआ था, लेकिन फ्रांस के साथ फा-, ये फाइनल हुआ था, ठीक है। और ये डसॉल्ट कंपनी द्वारा बनाया जा रहा है, ठीक है, डसॉल्ट कंपनी द्वारा। लेकिन दो हज़ार चौदह में जब फाइनल हुआ तो उसके साथ साथ राजनीतिक मुद्दों में, अ, मुद्दों में ये आ गया Rafel का डील, ठीक है। तो आ, हुआ ये था कि पहले हाल में एच ए एल के साथ इसका डील फाइनल हुआ था, लेकिन एच ए एल जो है कंपनी, वो कंपनी, अ, तीन गुना ज़्यादा समय ले रही थी डसॉल्ट से, ठीक है। डसॉल्ट कंपनी से तीन गुना, तीन गुना ज़्यादा समय ले रही थी, लेकिन और उसका जो, अ, टक-, जो तकनीकी है वो मतलब ज़्यादा खर्च, खर्च, ये खर्चीला था, ठीक है। तो आप, अ, तो भारत सरकार ने यह सोचा है क्यों ना ये, ये विमान का जो, अ, जो कॉन्ट्रैक्ट है वो डसॉल्ट कंपनी को दिया जाए, ठीक है। तो, तो डसॉल्ट एक फ्रांसीसी कंपनी है और डसॉल्ट ने 36 विमान दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस तक भारत में पहुंचाने का निर्णय लिया है, उसके साथ यह डील फाइनल हुआ है, ठीक है। तो जिसने अक्टूबर 2019 तक भारत को 10 Rafel viman सौंप दिए थे। जी हाँ, तो दस, अ, अक्टूबर 2019 तक भारत को 10 Rafel viman सौंप दिए थे, अक्टूबर में ही सौंप दिए थे, लेकिन वो आज मतलब 29 जुलाई को भारत में आ रहे हैं। तो आप मतलब कंफ्यूज हो सकते हैं कि जब अक्टूबर में सौंप दिए थे तो आज क्यों भारत आ रहे हैं। तो इसलिए भारत आ रहे हैं क्योंकि फ्रांस में ही हमारे 10 एयरफोर्स के पायलटों को वहाँ पर ट्रेनिंग दिया जा रहा था, ठीक है। तो वो अब उनका ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुका है, वो अब भारत आ रहे हैं लेकर, ठीक है। निश्चित हुई थी। यह विमान दुनिया के 4.5 जनरेशन का है, ठीक है। ये Rafel रहा, ठीक है। और ये जो आपको दिख रहा है ये यहाँ सर मतलब ये इसका ऐसा, अ, तकनीक है कि यहाँ से हवा में इसमें फ्यूल भरा जा सकता है, ठीक है। हवा में इसको फ्यूल भरा जा सकता है, इसमें तकनीक है ये। और यह विमान, जो कि अभी फ्रांस से आ रहा है, तो फ्रांस की दूरी भारत कितनी है, तो सात हज़ार किलोमीटर दूरी भारत है, ठीक है, भारत का दूरी है सात हज़ार किलोमीटर। लेकिन अब यह विमान ऐसा है कि एक बार में सत्रह सौ किलोमीटर ही उड़ सकता है, एक बार में सत्रह सौ किलोमीटर ही उड़ सकता है। तो इसकी एक और इसकी एक तकनीकी से जो कि हवा में ही विमान फ्यूल भरा जा सकता है, उस उस तकनीकी को अपनाकर इसमें हवा में फ्यूल भरा गया, जो कि फ्रांस का दो रिफ्यूलर भेजा था हमारे अबू धाबी तक, क्योंकि ये अबू धाबी में लैंड करने वाले थे और सात हज़ार किलोमीटर एक बार में तो, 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 तो तय कर नहीं सकते, इसलिए इसको अबू धाबी में लैंड कराया गया और वहाँ पर फ्यूल भरा गया, ठीक है। जो अब आ, कल शाम को अबू धाबी में ये लैंड हुए और शाम से कल रात में भारत के लिए रवाना हो चुके हैं, ठीक है। और यहाँ भारत सरकार सोची कि क्यों ना हम भी तीन रिफ्यूलर भेजे भारत भारत की तरफ से, जो कि आगरा से उड़ान भरा था अबू धाबी के लिए, और उधर से दो रिफ्यूलर भी आया था जो कि इसमें हवा में रिफ्यूल भर सके। कहाँ से, तो फ्रांस से आया था, ठीक है। आइए जानते हैं इसके बारे में और कुछ। फ्रांसीसी तकनीक से बना यह विमान, जिसका निर्माण डसॉल्ट एविएशन के, के द्वारा किया गया है। यह विमान भारत से पहले फ्रांसीसी वायुसेना, कत्तर वायुसेना तथा मिस्र वायुसेना के शाम, में शामिल है। और इसमें सीरिया का जो अभी हमला हुआ था उसमें इसको इसका उपयोग किया गया था, ठीक है। तो इस, इसको देखते हुए हमारे राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री जो हैं इस विमान को डील करने का निश्चित लिए थे, मतलब फैसला किए थे। और बता दें कि उन्नीस सौ अस्सी के बाद हमारे देश में जो हमारे देश के जो विमानें थीं, रक्षा विमानें थीं, वो बहुत ही कमज़ोर पड़ गई थी। मात्र दो हज़ार चौदह तक मात्र हमारे देश में मात्र तीस ऐसी विमानें थीं जो कि रक्षा में लाई जा सकती थी, लेकिन उनमें से भी कई ऐसे विमानें थी जो क्षतिग्रस्त हो चुकी थी हो चुकी थी और वो पुरानी हो चुकी थी। इसलिए इस Rafel को खरीदा गया, छत्तीस विमान को खरीदा गया। और छत्तीस विमान को इसलिए खरीदा गया क्योंकि अठारह और अठारह करके दो स्क्वाड्रन बन सकते हैं और अठारह विमान एक जगह और अठारह विमान एक जगह, दो स्क्वाड्रन इसको बना दिया गया है, ठीक है। और दो हज़ार इक्कीस तक, अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक ये भारत में सभी विमानें आ जाएंगी। अब अबाउट Rafel के बारे में जानते हैं तो इसका वजन कितना है, तो इसका वजन दस टन है, ठीक है। सिर्फ विमान का वजन दस टन है। और इसके पंखों का फैलाव, जो कि ऐसे पंखों का फैलाव है ये, इसके पंखों का फैलाव ये, इसके पंखों का फैलाव दस दशमलव नौ मीटर तक है, दस दशमलव नौ मीटर मीटर तक इसके पंखों का फैलाव है। और इसकी लंबाई पंद्रह दशमलव तीन मीटर तक है। और इसकी लंबाई जो पूरा है, इस, ये इसकी लंबाई पंद्रह दशमलव तीन मीटर तक है ये पूरा, ठीक है। और इसकी जो ऊंचाई, ये आप देख रहे हैं ऊंचाई ये वाला, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी ऊंचाई कितना है, तो पंद्रह दशमलव तीन मीटर तक इसकी ऊंचाई है, ठीक है। आइए बढ़ते हैं इसके आगे, इस, इसके बारे में और जानते हैं। देखिए ये रहा ब्लू प्रिंट उसका, यहाँ पर जो देख रहे हैं ये उसका रडार है, ठीक है, जो कि बहुत ही उन्नत तकनीक से बनाया गया है इसका रडार के बारे में। दुनिया का सबसे विकसित रडार लगा हुआ है जो यहाँ पर लगा होता है, देखिए यहाँ पर ये ये रडार लगा हुआ है। ये इस रडार को कोई भी विमान भेद नहीं सकता, कोई भी विमान पकड़ नहीं सकता इसको, ठीक है।
यह पचास हज़ार फीट तक ऊंचाई तक उड़ान भर सकता है, पचास हज़ार फीट तक की ऊंचाई तक उड़ान भर सकता है। Rafel विमान को एक मिनट में अट्ठारह हज़ार दो सौ अट्ठासी मीटर ऊंचाई तक चढ़ सकता है, ठीक है। मतलब एक मिनट में ये अट्ठारह हज़ार दो सौ दो सौ अट्ठासी मीटर ऊंचाई तक ऊपर जा सकता है। अब सोच सकते हैं कि इतना ये ताकतवर विमान जो कि भारत में अब शामिल होने जा रहा है। इसकी फ्लाइंग रेंज सैंतीस सौ किलोमीटर तक है, इसकी फ्लाइंग रेंज सैंतीस सौ किलोमीटर तक है, ठीक है। ईंधन तथा बाकी सामान ले जाने तक इसकी क्षमता लगभग चौबीस टन हो जाती है। जैसे कि ईंधन और हमारे जो युद्ध में जो हमारे जो वेपन यूज होते हैं उसके बम हथियार ये सब यूज होते हैं, तो उसको ले जाने तक इसकी क्षमता कितनी हो जाती है, दस चौबीस टन हो जाती है। जबकि विमान के अभी वजन कितना है, तो दस टन इसकी विमान के वजन है, ठीक है। देखिए ये रहा Rafel विमान और ये सब जो मिसाइल लगे हैं, ये ये सब मिसाइल लगे हैं ये, ठीक है। इस मिसाइल के बारे में ही पढ़ेंगे। और यहाँ पर जो देख रहे हैं आप, ये ये रडार लगा है यहाँ पर, ठीक है। और ये जो दिख रहा है ये यहाँ से इसका फ्यूल भरा जाता है, जो कि हवा में ही फ्यूल भरने की इसमें क्षमता रखता है। ये बहुत ही कारगर विमान है। ये Rafel हवा में ही ईंधन को भर लेता है। Rafel की आत्मरक्षा प्रणाली अभेद्य है। यह अचानक मिले टारगेट को भी हवा में नष्ट कर सकता है। हवा से हवा और हवा से ज़मीन पर मार कर सकता है ये Rafel. इसमें परमाणु विरोध की क्षमता है और दुश्मन के जैम्स जैम जैमर्स पर भी इसका कोई असर नहीं होता। जैसे कि युद्ध भूमि में नीचे जैमर्स लगे होते हैं तो इसमें इसका कोई असर नहीं पड़ता, इतने ये ताकतवर विमान है। और मान लीजिए कि इस पर कोई हम, ये हमला हो रहा है, ठीक है, तो ये अपने आप को ऐसे कर लेगा कि जैसे कि इस पर अगर हमला होता है तो ये पिछला वाला भाग जो है ये डिस्ट्रॉय हो, आगे वाला कुछ ना हो, इसलिए ये खुद को अपने आप को बचा सकता है। इसे ये ऐसा इसमें तकनीक यूज हुआ है, ठीक है। बढ़ते अगले, यह यह विमान स्कैल्प मिसाइल से लैस है। यह मिसाइल हवा से ज़मीन पर 300 किलोमीटर तक मार सकती है। स्कैल्प मिसाइल, ये एग्जाम में पूछ सकता है कि आपको स्कैल्प मिसाइल किस में लैस है, तो यह Rafel में लैस है, ठीक है। और ये रहा स्कैल्प मिसाइल, ठीक है, आप देख सकते हैं ये ये स्कैल्प मिसाइल है, ठीक है। और देखिए स्कैल्प मिसाइल कहाँ पर शामिल है, तो स्कैल्प मिसाइल यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये सब ये स्कैल्प मिसाइल शामिल है यहाँ पर, ठीक है। दुश्मनों के छक्के छुड़ा देने वाली ये Rafel विमान अब भारत में शामिल होने जा रहा है, भारत के एयरफोर्स में शामिल होने जा रहा है। और इससे अंदाज़ा लगा मतलब लगाया जा सकता है कि भारतीय वायुसेना कितनी ताकतवर हो जाती है। अब अब देखते हैं इसके बारे में और कुछ लिखा है कि यह विमान नई पीढ़ी की हवा से हवा में मार करने वाली मेट्योर मिसाइल से लैस है। एक और मिसाइल मेट्योर मिसाइल से लैस है, जो कि 120 से 150 किलोमीटर तक की मारक क्षमता है इस मिसाइल की, ठीक है। अभी अब ये रहा मेट्योर मिसाइल, देखिए इस, इस मेट्योर मिसाइल को, इसमें तेरह नई अन्य टेक्नोलॉजी है जो भारतीय वायुसेना की मांग पर विकसित की गई है और यह टेक्नोलॉजी इजराइल और फ्रांस की उन्नत टेक्नोलॉजी है, ठीक है। ये रहा हमारा Rafel जो कि भारत आ रहा है अब, जो कि आ, कुछ ही समय भारत के अम्बाला एयरबेस पर ये लैंड करेगा और अम्बाला में इसको आ, इसको तैनात किया जाएगा। अम्बाला एयरबेस में इसको इसको तैनात किया जाएगा। अब अब अम्बाला में क्यों इसको तैनात किया जाएगा, क्योंकि वहाँ पर वहाँ से पाकिस्तान और चीन की जो बॉर्डर है, जो सीमा है, वहाँ से दूर नहीं है, ठीक है, इसलिए उसको वहाँ पर अम्बाला में ही तैनात किया जा रहा है। और ये अम्बाला एयरबेस में ही लैंड करेंगे अबू धाबी से, क्योंकि यह कल रात तक अबू धाबी में रुके हुए थे।
क्योंकि फ्रांस से भारत की दूरी सात हज़ार किलोमीटर है और सात हज़ार किलोमीटर एक बार में तय नहीं कर सकते, इसलिए भारत के तरफ से आगरा से तीन रिफ्यूलर विमान जो उड़ान भरे हैं वो अबू धाबी के लिए भरे हैं, क्योंकि अब ये जो विमान है अबू धाबी से भारत अरब सागर पर से उड़ कर आएगा, ठीक है, और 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 अरब अरब सागर पर से उड़ कर आएगा, इसलिए हवा में ही इसको फ्यूल की ज़रूरत पड़ सकती है, इसलिए इसको भारत में भारत ने इसको तीस तीन रिफ्यूलर जहाज़ भी भेजे हैं इसके लिए, ठीक है। तो आज का अपना क्लास कैसा रहा आप देख सकते हैं कि आ, सभी लोग स्वागत में जुटे हुए हैं। जो Rafel के विमान हैं वो जो फ्रांस से आ रहे हैं, छत्तीस विमान हैं जो कि अट्ठारह और अट्ठारह करके स्क्वाड्रन शामिल किया गया इसमें, जो कि पांच अभी भारत को मिल चुके हैं। एक मिला था अठारह सौ छियासी में जो कि एक जो कि एक ये था जो डेमो था वो वो हमको मिला था कि उस भाई आप उसको उड़ा कर देखिए आपको कैसा लग रहा है, ठीक है। तो आज का क्लास कैसा लगा साथियों, इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सभी दोस्तों को बताइए कि Rafel के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। हालांकि आप लोग जानते ही होंगे न्यूज़ में इसको पूरा छाया हुआ, पूरा भारत में इसको छाया हुआ है, ठीक है। और इससे पाकिस्तान और चीन की जो सेना है वो वो बहुत डर चुकी है। तो चलिए साथियों आज के लिए क्लास हम इतना रखते हैं और शाम को आपके लिए रीजनिंग का वीडियो अपलोड होने वाला है, तो उसको ज़रूर देखिए आप। और कल कल का जो जितने जिन्होंने टॉप हंड्रेड वीडियो नहीं देखे हैं वो जीके का वो ज़रूर देखिए। और आज का जो सुबह में वीडियो अपलोड हुआ है जीके का करंट अफेयर का वो ज़रूर देखिए आप, आप लोग, ठीक है साथियों। तो जय हिंद, जय भारत।